Search on YouTube Agri by Manoj sir, subscribe and press the bell icon.
Guys आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जेट की आंसर की और रिजल्ट के बारे में। तो यहाँ पे ये न्यूज़पेपर में आए न्यूज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। जेट परीक्षा 4 अक्टूबर तक आंसर की 9 को आएगा रिजल्ट। एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की ओर से कोटा सहित प्रदेश यानी कि कोटा सहित छः प्रदेश यानी छः शहरों के अंदर संयुक्त जो जेट परीक्षा है, जेट प्री पीजी और पीएचडी के एंट्रेंस एग्ज़ाम थे वो हो चुके हैं। और इन्होंने बताया कि सुबह नौ बजे से सेंटर में स्टूडेंट्स की एंट्री शुरू हुई थी और साढ़े ग्यारह बजे तक यहाँ पे रहे थे। और कोटा सहित नवासी परीक्षा सेंटर बनाए गए थे और परीक्षा में कुल अट्ठाईस हज़ार तीन सौ छब्बीस में से छब्बीस हज़ार छः सौ सत्तावन स्टूडेंट ही परीक्षा दी थी। अब बात इसमें की गई, इसमें से सोलह सौ उनहत्तर स्टूडेंट्स यानी कि अब्सेंट थे। और यूनिवर्सिटी की रजिस्ट्रार ममता तिवारी ने बताया कि परीक्षा शांतिपूर्ण संपन्न हो गई थी। और यहाँ पे जो stand coordinator professor Virendra Singh Handa ने बताया कि परीक्षा किसी भी तरह से नकल का मामला नहीं आया है, यानी कि एक तरह से शांतिपूर्वक एक अच्छे तरीके से परीक्षा है वो कंप्लीट हो चुकी है। और परीक्षा यूनिवर्सिटी प्रशासन की ओर से स्टूडेंट्स को मास्क और पेन दिए गए हैं। इसके साथ में ही पुराने मास्क उतरवा कर दिए यानी कि उतरवा दिए गए थे और सेंटर पे सैनिटाइज़र भी दिया गया था, यानी कि एक तरह से और सभी के अच्छे तरह से चेकिंग हो गई थी, यानी कि सभी का एक बार जो फेस मास्क है उतरवा के और फ़ोटो है सबकी मेल मिलाप किया था और आधार कार्ड डिस्टेंस जो भी था सारा किया और डिस्टेंसिंग का भी अच्छे से ध्यान रखा था। उसके बाद में यहाँ पे उन्होंने बताया कि वीसी प्रोफेसर डीसी जोशी के अनुसार 3 और 4 अक्टूबर को आंसर की जारी की जाएगी। संभवतः 9 अक्टूबर को रिजल्ट है वो घोषित कर दिया जाएगा और 17 अक्टूबर तक एडमिशन की प्रोसेस है पूरी कर ली जाएगी। और मोदी कॉलेज रोड पर ट्रैफिक की व्यवस्था अच्छी की थी, लेकिन वहाँ जाम की स्थिति बनी रही। देखिए इतनी सी अपडेट थी। देखिए सीधी सी बात अपने करें कि 9 अक्टूबर को आपका रिजल्ट आने वाला है और 17 अक्टूबर तक आप सभी का जो एडमिशन है वो हो जाएगा। तो 4 अक्टूबर को आपकी ऑफिशियल आंसर की है वो आ जाएगी। तो आज से 4 दिन बाद में आपकी आंसर की है वो आने वाली है। अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कर देना। मिलते हैं नई वीडियो के साथ नई अपडेट के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।